आप सबको पता है बच्चों कि आपका नया सत्र लग गया है और अप्रैल से आपका प्रायः जो है यूपी बोर्ड वालों का नया सत्र स्टार्ट हो जाता है। तो आज से आपका मैथमेटिक्स का यानी गणित का एक नया Batch शुरू हो रहा है, जिसमें आपको बिल्कुल शुरू से पहले अध्याय से पूरा कंप्लीट गणित का स्टेप बाय स्टेप सारे चैप्टर के सारे सोल्यूशन मिलेंगे लाइव, रोज शाम सात बजे, याद रखना, ठीक है। भीड़ में खड़ा होना मकसद नहीं है मेरा, भीड़ में खड़ा होना मकसद नहीं है मेरा, भीड़ जिसके लिए खड़ी है वो बनना है मुझे। और अभी से आपको ये तय करके चलना है, क्योंकि जब आप छोटे होते हैं तभी आप अपना फ्यूचर अगर डिसाइड कर लेते हैं तो आप इधर उधर भटकते नहीं हैं, है ना। तो कहीं आप भटक न जाएं उम्र के साथ, इसलिए अभी से आपको क्या करना है, एक बड़ी थॉट लेकर के चलना है, है ना। चलिए तो साथियों, पहला अध्याय आपका क्या है बच्चों? पहला अध्याय आपका संख्या पद्धति है, नंबर सिस्टम है ना। अ, नंबर सिस्टम में हम लोग को पहले स्टेप बाय स्टेप चीजें सीखनी होंगी। अगर हम उन्हें सीख जाएंगे तब आगे पढ़ना हमारे लिए आसान होगा, ठीक है। आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे अगर कोई व्यक्ति अपना मकान बनवा रहा है, घर, तो घर बनवा रहा है तो क्या-क्या लगता है आपको पता है? घर में भाई ईंट लगते हैं, सीमेंट लगती है, बालू लगती है, लोहा लगता है, ये सब लगता है ना। तो पहले घर बनवाने वाला उन सब की व्यवस्था करता है, तब घर बनाना शुरू करता है ना। मतलब पहले सामान आ जाते तब शुरू होता है ना। उसी तरह से अगर हमें पहले संख्या पद्धति पढ़नी है, नंबर सिस्टम पढ़ना है, तो बुक वाला सवाल कराने के पहले हमें कुछ बेसिक चीजें समझना होगा। जैसे नंबर सिस्टम क्या है, जैसे नेचुरल नंबर क्या है, हाँ मतलब प्राकृतिक संख्या जिसे बोलते हैं, पूर्ण संख्या क्या है जिसे इंग्लिश में होल नंबर बोलते हैं, हाँ पूर्णांक क्या है यानी इंटीजर, और even number, odd number, natural number, यही तो फिर से बोला ना, रेशनल, इरेशनल, ये सारे नंबर होते क्या है पहले इनके बारे में जानेंगे, तब हम अभ्यास के प्रश्न करेंगे बच्चों, जिससे आसानी हो, ठीक है। अगर सीबीएसई वाला बच्चा चाहता है तो वो भी देख सकता है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो बेटा आपका लेसन फर्स्ट है, यानी चैप्टर नंबर वन जिसे बोलते हैं, अ, नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम यानी संख्या पद्धति, ये चैप्टर का नाम है। बोलो हाँ, संख्या पद्धति। सभी बच्चे एक बार कमेंट करके बता दो कि आप बुक लिए हो, NCERT वाली बुक लिए हो, पवन कुमार लिए हो ना, हम्म, रूबिका अंसारी, हम्म, किताब लिए हो ना, ठीक है। चलिए तो बच्चों नंबर सिस्टम पढ़ने के पहले सबसे पहले आपको पढ़ना होगा कुछ मूलभूत चीजें जो आपके लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। आइए बात करते हैं।
यहाँ पे देखना, पहला इसमें क्या पढ़ेंगे बच्चों? सबसे पहला हम पढ़ेंगे संख्या पद्धति में। आप लोग पहले बेसिक से पढ़िए, ऐसे तो अगर ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो लंबा हो जाएगा, नहीं तो संख्या में अगर हम जाते हैं सबसे पहले तो संख्या दो प्रकार की होती है। सुन लीजिए, मैं सारी चीजें नहीं कराऊंगा, आप नाइन्थ में हो, जो आपके काम का है उतना पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो मेन क्या होता है, पहले संख्या। संख्या दो प्रकार की होती है साथियों, real number and imaginary number, यानी वास्तविक संख्या और काल्पनिक संख्या। अब रियल नंबर के दो पार्ट होते हैं, एक रेशनल नंबर, एक इरेशनल नंबर। और रेशनल नंबर में फिर कई पार्ट होते हैं, जैसे प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक संख्या। तो हमें चूंकि चैप्टर में जो एक्सरसाइज 1.1 है आपका, उसमें रेशनल नंबर पढ़ना है, तो रेशनल नंबर हमें तभी आएगा जब उनके छोटे छोटे पॉइंट आएंगे पहले। हम्म तो रेशनल नंबर के जो पार्ट होते हैं पहले उनको हम पढ़ेंगे, तब हम आपको रेशनल नंबर पढ़ाएंगे, ठीक है। समझ रहे हो ना, बेसिक पढ़ना जरूरी है। कल से आपका बुक वाला पढ़ाया जाएगा। तो पहला है बच्चों प्राकृतिक संख्या, ठीक है, जिसे प्राकृतिक संख्या भी बोलते हैं। इंग्लिश में लिखना आसान होता है, हिंदी में बड़ा अजीब टाइप का होता है। हम्म क्या होता है प्राकृतिक संख्या? ये थोड़ा सा हिंदी भी गड़बड़ लग रही है मुझे, आप लोग लिख लेना भाई, नेचुरल नंबर लिखो इंग्लिश में सही सही, हिंदी बड़ा कठिन होती है। हम्म हिंदी आसान नहीं है। नेचुरल नंबर हिंदी मीडियम वालों को भी मैं पढ़ा रहा हूं, ऐसा नहीं कि सिर्फ इंग्लिश वाले पढ़ रहे हैं, टेंशन नहीं लेना। हम्म नेचुरल नंबर क्या होता है? देखिए साथियों, आप ऐसे समझ लो कि आपने पेड़ पौधे देखा है, पानी देखा है, आ, क्या कोई पेड़ पौधा बनाता है, किसी फैक्ट्री में बनता है क्या कि आम का पेड़ बन जाए अगले दिन इतना बड़ा हो जाए? नहीं बनता ना। ये सभी चीजें नेचुरली होती है ना। पानी, पानी कहीं बनता नहीं है कि बनता है? कुछ लोग कहेंगे भाई वो मिनरल वाटर आता है, वो वाटर रहता है, उसको फिल्टर करते हैं, रूप बदलते हैं बस, वो बनाते नहीं कि वाटर बनाए। हवा, हवा जो होती है वो बनाई नहीं जाती है, जो सिलेंडरों में भी आती है वो कहीं ना कहीं से कलेक्ट की जाती है, समझ रहे हो? तो कुछ चीजें नेचुरल होती हैं जो वास्तविक रूप से वो क्या होती हैं, नेचुरल ही होती हैं, यानी जिनको कोई निर्माण नहीं करता, वो क्या कहलाती हैं, प्राकृतिक चीजें कहलाती हैं। उसी तरह से संख्याओं में क्या है, संख्याओं में कुछ चीजें संख्याएं खोजी गई हैं, कुछ का मतलब क्या, जीरो, शून्य की खोज किया गया है, किसने किया ये बताना कमेंट करके। बाकी और संख्याएं क्या है, नेचुरल हैं, यानी वह संख्याएं जिन्हें हम गिन सकते हैं वो सभी नेचुरल नंबर कहलाती हैं। इन्हें हिंदी में प्राकृत ऐसे भी लिख सकते हो आप, हिंदी में शायद ऐसे ही लिखते हैं ना। <clears throat> संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं कहते हैं, ठीक है, समझना, क्लियर बात समझना। नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्याएं जिन्हें हम गिन सकते हैं, भौतिक रूप से महसूस कर सकते हैं, वो प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। जैसे अगर बात करें, कहा जाए कि मार्कर, मार्कर गिन सकते हैं ना, एक मार्कर हमारे पास है, दो मार्कर है, लेकिन अगर हम कहें जीरो मार्कर तो क्या आप कुछ समझोगे? जीरो मार्कर मैंने कहा, मेरे पास जीरो टॉफी है, तो क्या आपके मन में कोई कल्पना आई, कोई विचार आया कि जीरो टॉफी मतलब क्या होता है? नहीं आया ना, कुछ नहीं आया ना। तो एक प्रकार से हम लोग फील कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा मेरे पास एक बॉटल है, ये एक बॉटल है, ये दिख रहा है तुम्हें, अगर ना भी दिखाऊं, मैं वैसे बोलूं कि मेरे पास एक बॉटल है, तो क्या आपको मालूम चलेगा ना कि बोतल कैसे होता है, है ना? तो साथियों कहीं ना कहीं हम इसे महसूस कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा मेरे जेब में पांच रुपया है, अगर आपने कभी पांच रुपया देखा होगा तो आप फील कर सकते हो कि पांच रुपया कैसे होगा, या तो ऐसे सिक्का होगा या तो एक एक का सिक्का होगा, है ना। लेकिन अगर मैंने कहा जीरो रुपया, तो क्या जीरो रुपया कुछ होता है? कभी कोई फीलिंग आएगी माइंड में कि जीरो रुपया कैसे होगा, इतना बड़ा होगा, कितना बड़ा होगा? नहीं ना। तो जो नंबर हम लोग फील कर सकते हैं या जिनका प्रयोग हम लोग किसी चीज को काउंट करने के लिए करते हैं, वो प्राकृतिक संख्या यानी नेचुरल नंबर कहलाती है। मृत्युंजय त्रिपाठी जी बहुत अच्छे, आरती कुमारी, पॉलिनुज, पॉल, पॉल बॉय अनुज, मतलब इन्होंने जो अपना नाम लिखा ना बीच में साफ नहीं दिया। चलिए, तो उदाहरण के लिए क्या लिखोगे? One two three four dot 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 infinity तक, यानी अनंत तक, एक से लेकर के अनंत तक की संख्याएं क्या होती हैं साथियों? नेचुरल नंबर यानी प्रकृत संख्याएं होती हैं। इसमें दूसरा जो आपको पढ़ना है, ध्यान रहे अभी क्लास नाइन का चैप्टर नहीं शुरू हुआ है, बुक वाला मैं कल से पढ़ाऊंगा, आज आपको पहले ये चीजें जानना जरूरी है। प्रकृत संख्या के बाद है साथियों पूर्ण संख्या, जिसे बोलते हैं होल नंबर। क्या बोलते हैं? होल नंबर। हाँ ऐसे भी लिख लो, चलो शॉर्टकट में, जिसे बोलते हैं क्या? पूर्ण संख्याएं। क्या बोलते हैं? पूर्ण संख्याएं। ये पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं? जैसे कुछ चीजें अधूरी होती हैं, जैसे ये मार्कर है, अधूरा है कि नहीं पहले बताओ। ये अधूरा है किसके बिना? अपनी कॉपी के बिना। इस टोपी को इसमें ना लगाएं तो अधूरा सा लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा, थोड़ा इसको बड़ा तन्हाई सी लग रही है। इसको बंद कर दिया तो क्या हो गया? पूरा हो गया।
बोलो हुआ कि नहीं? अगर मैं इसमें ना लगाया तो अधूरा लग रहा ना ये। हम्म, तो वैसे क्या है साथियों, ये जो प्राकृतिक संख्याएं हैं ये अधूरी हैं। अधूरी क्यों है? क्योंकि ये नाइन तक तो इनको काउंट कर सकते हैं, लेकिन जैसे बीच में एक नदी बह रही हो, पुल ना बना हो और उधर तुम्हारा सर्वस्त्र पड़ा हो, उस पार तो क्या करोगे, नदी में डूब के जाओगे का? वैसे ये प्राकृतिक संख्याएं one two three four five six seven eight nine तक तो जाती हैं, उसके बाद जब जीरो है नहीं तो टेन बनेगा नहीं, उसी पे टूट जाता है। नाइन के बाद अगर जीरो है ही नहीं तो टेन बनेगा नहीं, तो इनका क्रम टूट जाता है। ठीक है, तो जीरो को जब हम प्राकृतिक संख्याओं के परिवार में शामिल कर लेते हैं तो वो संख्याएं पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। जैसे मैंने कहा ये मार्कर है, इसमें स्याही भी है, लिखने वाला है, नोक है, कॉपी है, आगा पीछा सब है, लेकिन ये पूर्ण नहीं है क्योंकि टोपी इसकी इसको अधूरा कर दी है, इसको लगाने से पूरा हो रहा है। तो इसको क्या बोलेंगे? नेचुरल नंबर की फैमिली में जीरो को इंक्लूड कर लेने पर जो नंबर की फैमिली बनती है वो होल नंबर कहलाती है। यानी प्राकृतिक संख्याओं के परिवार में शून्य को शामिल कर लेने पर बनी संख्याएं पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है ना बबुआ? चलो उदाहरण लिख लो, जैसे zero one two three four five dot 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 अनंत तक। जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं फटाफट सेशन को लाइक करते जाओ बाबू, ऐसे मजा नहीं आ रही। अश्वनी कुमार, सचिन, वेद प्रकाश, आर्यन, उत्कर्ष, अप्पू अकेला, अकेले का आया हो? हम्म, आज हमें लगता है कि बच्चों को पता नहीं था कि ये लाइव सेशन चलने वाला है, क्योंकि आज बहुत कम बच्चे आए हैं। बच्चों का थोड़ा विश्वास टूट गया था क्योंकि रिवीजन हो रहा था बहुत दिन से, वो काफी बोर से हो गए थे ना। टेंशन नहीं लेना यार, कल से जरूर आना भारी से भारी संख्या में, ठीक है? लाइव होने लगा आपका। रॉक स्टार बहुत अच्छे, वेरी गुड बच्चा, वेरी गुड। अनुज पाल, आर्यन यादव, अश्वनी यादव, ठीक है। प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या। अगला है साथी मेरे पूर्णांक। पूर्णांक मतलब इंटीजर, लिखो सभी। अगला है इंटीजर, इंटीजर नंबर, जिसे बोलते हैं पूर्णांक संख्याएं। क्या बोलते हैं? पूर्णांक संख्याएं, ठीक है। गणेश जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत बहुत तरक्की करिए, आगे बढ़िए। पूर्णांक संख्याएं क्या होती हैं? क्या आपने कभी सुना है धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक, ऐसे कुछ सुना है कि नहीं सुना है? आ, कहते नहीं ये ऋण ऋण पूर्णांक है, धन पूर्णांक है, सुने होगे कहीं बोलचाल में, सुनिए।
वास्तव में साथियों, जैसे कोई इंसान है, उसमें दो क्वालिटी होती है, कुछ अच्छाई होती है, कुछ बुराई होती है। बोलो सही है कि नहीं? किसी भी चीज़ के दो पहलू होते हैं, जैसे एक सिक्का है, सिक्के के दो पहलू होते हैं, हेड एंड टेल होता है ना। जैसे मैं हूं, मैं बहुत सीधा भी हूं और कुछ खराब भी हो सकता हूं। कैसे? आप लोगों को पढ़ा रहा हूं तो आप लोग कह रहे हैं बहुत अच्छे हैं गुरुजी, बहुत अच्छे हैं, बहुत सही हैं, हाँ। और आपकी क्लास शुरू होने वाली है, हमारा कोई दोस्त बोल रहा है चलो घूमने चलते हैं, हम उसको बोले नहीं जाएंगे, जाओ हम पढ़ाने जा रहे हैं। कहेगा सर नहीं तो बड़का मास्टर बनेगा, है ना। तो उसके लिए हम बुरे हो जाएंगे ना, मतलब उसके साथ नहीं जाएंगे तो, समझ रहे हो कि नहीं? तो इसी तरह से जो संख्याएं होती हैं वो क्या होती हैं, प्लस और माइनस दो तरह की होती हैं। इनके बारे में अभी हम एक संख्या रेखा बना के आपको बेहतरीन तरीके से समझाएंगे तो अच्छे से समझ में आएगा। इधर देखो, इसको मिटा देता हूं, ठीक है। संख्या रेखा पर शून्य के, संख्या रेखा पर शून्य के बाईं ओर स्थित सभी संख्याएं क्या होती हैं, ऋण पूर्णांक होती हैं तथा शून्य के दाईं ओर स्थित सभी संख्याएं धन पूर्णांक होती हैं। समझ रहे हो कि नहीं? हम पढ़ रहे हैं पूर्णांक यानी इंटीजर, उसको समझने के लिए हम इसे बनाएंगे। बीच में यहाँ पे जीरो होता है बबुआ, ये दाहिना साइड है, वन टू थ्री फोर, ये बायां साइड है। देखो ये दाहिना हाथ हमारा, ये बायां है, minus one minus two minus three minus four, समझना। प्रतिभा सिंह जी बहुत अच्छा, नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं, समझिए। ये क्या है, राइट साइड है, जीरो का राइट साइड, ये है लेफ्ट साइड, ये है जीरो वाला, हाँ। तो संख्या रेखा पर यानी नंबर लाइन पर जीरो की यानी शून्य की राइट साइड की जितनी भी नंबर यहाँ है स्थित हैं वो सभी धन पूर्णांक कहलाती हैं तथा बाईं तरफ की सभी संख्याएं लेफ्ट साइड की सभी संख्याएं ऋण पूर्णांक कहलाती हैं। ये अनंत तक होती है, ऐसा नहीं चार एट ही होती है, अनंत तक होती है, इसकी कोई लिमिट नहीं होती है। इधर साइड भी ये अनंत तक आएगी, इन्फिनाइट तक, ठीक है, समझ में आया ना?
निशांत अख्तर, ठीक है निशांत, बहुत अच्छे। आगे बढ़े। तो बच्चों लिखते जाओ फटाफट इसे, बिल्कुल टेंशन मत लो, आप लिखते जाओ। इसमें से कितने लोग कॉपी लेके इसे लिख रहे हैं, बोलो यस। लिख रहे हो तो बोलो हाँ हम लिख रहे हैं। लिख रहे हो भाई पंकज? ये मोहिता नहीं लिख रहा है। अब इनके दो दो पड़े खींच खींच काने के नीचे। लिखते जाओ तभी मजा आएगा, नहीं तो फिर बाद में भूल उल जाओगे, सब कहोगे पता नहीं क्या हुआ इतना देर। हम्म, उत्कर्ष लिख रहे हो ना? निशांत, अप्पू अकेला, चंदन लिख रहे हो? ठीक है, बहुत अच्छे। वेद प्रकाश, बहुत अच्छे बच्चे। चलो, तो आपने क्या क्या पढ़ा? प्राकृतिक संख्याएं पढ़ लिया, पूर्ण संख्याएं पढ़ लिया, पूर्णांक पढ़ लिया, है ना। तो जो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वही हम आपको बता देंगे, इसमें ज्यादा कुछ नहीं पढ़ाएंगे, बाकी चीजें आपको क्लास में पढ़ाई जाएंगी। हम्म, याद कर रहे हो रोशन बच्चा? याद ना करो बेबू, याद ना करो, याद नहीं होती ये चीजें, समझी जाती हैं। ये गणित है, ये मैथमेटिक्स है, इसमें समझो। याद करने के लिए हिंदी इंग्लिश विषय है, उसे याद करना। हम्म, चलो अब अगला क्या पढ़ेंगे? आ, इसी का पार्ट ये सब भी है, सम संख्याएं। आप लोग में से कितने लोग इसे जानते हैं, सम संख्याएं, जिसे बोलते हैं इवन नंबर। इंग्लिश वाले टेंशन मत लेना, मैं इंग्लिश में भी बताऊंगा। इवन नंबर और ऑड नंबर। बोलो ये इवन ऑड नंबर क्या होते हैं भैया? हम्म, अर्पित सिंह, ठीक है, बहुत अच्छे। देखिए इसकी परिभाषा आपने सुना होगा, बहुत से लोग बताते हैं कि वह संख्याएं जिन्हें दो से भाग करने पर पूरी तरह से कट जाएं, यानी जीरो से फल आए, वो सम संख्याएं कहलाती हैं। बोलो यही पढ़े हो ना? वह संख्याएं जो दो से भाग करने पर पूरी तरह कट जाएं वह सम संख्याएं कहलाती हैं, और वह संख्याएं जो दो से भाग करने पर पूरी तरह ना कटें विषम संख्याएं कहलाती हैं। लेकिन ये तरीका थोड़ा बड़ा है, इस तरीके में थोड़ा मजा नहीं आती, ठीक है। वह संख्याएं जिसका लास्ट अंक, लास्ट डिजिट, समझ रहे हो, यानी अंतिम अंक, वह संख्याएं जिसका अंतिम अंक यानी लास्ट डिजिट जीरो, दो, चार, छह व आठ हो, वह सम संख्याएं कहलाती हैं। समझ में आया? जैसे मैंने ये नंबर लिखा बाबुआ फाइव थ्री टू, ये ए नंबर है, ये बी नंबर है और ये सी नंबर है ये बताओ इन ए बी सी में कौन सम संख्या है? चलो बोलो। ए बी और सी, इनमें कौन सम संख्या है? बोलो फटाफट। ठीक है, जिन संख्याओं का लास्ट डिजिट जीरो दो चार छह आठ में से होगा वो सम होगी। आओ लास्ट डिजिट देखें, इनका लास्ट डिजिट क्या है बबुआ? दो है। इनका लास्ट डिजिट क्या है? नाइन है। इनका क्या है? वन है। भाई सम संख्या के लिए क्या है राजा, क्या है सम संख्या के लिए? जीरो दो चार छह आठ में से कोई ना कोई होना चाहिए। चंदन कुमार बहुत अच्छे, गणेश जी बहुत अच्छे, सचिन सिंह बहुत अच्छे, बिट्टू बहुत अच्छे, दीपू गुप्ता, आरती, अर्पित सिंह, दिव्यांशु, यानी ए नंबर वाला सही है, बी और सी सम संख्याएं नहीं है। अच्छा अभी बताओ, अगर हम इनमें से एक एक अंक मिटा दें पीछे से, अब बताना इसमें कौन सम संख्या है। चलो इनके एक एक अंक हमने निकाल दिए, एक एक विकेट गिरा दिए, क्या इनमें कोई सम संख्या है? ये नाइन था। बोलो अश्वनी जी बताओ, क्या अब इनमें कोई सम संख्या है या नहीं? बोलो फटाफट बोलो, है या नहीं? जल्दी करो, अब बोलता का नहीं। चलो ठीक है, अब एक ऑप्शन मैं नया नया दे रहा हूं, बहुत अच्छे, जो लोग बता रहे हैं बहुत अच्छे। अब इनके ऑप्शन बदल गए, पी आर और ये क्यू। सबसे पहला जवाब अगर इसमें किसी ने दिया, अर्पित सिंह ने दिया है। आ, बहुत अच्छे Arpit, very good very good very good. P R Q. अब चलो इनमें मैंने नंबर रख दिए वन और सेवन, इनमें मैंने नंबर रख दिए जीरो फोर, इनमें मैंने नंबर रख दिए वन और एट। ये बताओ क्या अब इनमें पी आर क्यू यानी पी क्यू आर जो भी है, कौन कौन सम संख्या हो गई? अरे बोलो कौन कौन सी हो गई? हम्म अनुभव यादव जी कल ही चलना चाहिए बाबू, देखो कल ही चलना चाहिए, वैसे जरूरी तो है लेकिन क्या करूं, PVR Study ऐप में तो चलेगा कल, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो कर लेना। PVR Study ऐप में कल दस क्लास का मैच चलेगा, नया Batch. हाँ ठीक है, इसमें कोई अगर जवाब दिया है तो उनके नाम है भैया आरती चौधरी जी, बहुत अच्छे, गुड नाइट, अमर गेमर और वेद प्रकाश, वेद प्रकाश, दीपू।
ठीक है दीपू, दिव्यांशु, मीना अहिरवार। सम संख्या की बात करें तो ये बता रही आर और क्यू, यानी क्यू और आर सम संख्याएं हैं। एच एच आई का है, ये विषम संख्या है ना, यानी वो संख्या जिसका लास्ट डिजिट वन थ्री फाइव सेवन व नाइन होगा वो विषम संख्या या ऑड नंबर कहलाएगी। वो संख्या जिसका लास्ट डिजिट one three five seven nine होगा वो विषम संख्या यानी ऑड नंबर कहलाएगी। समझ में आया ना? आया समझ में? लिख लीजिए। अब आप लोग समझ गए होंगे सम विषम संख्याएं। हम्म, समझ गए ना सभी लोग? सभी लोग समझ गए ना? चलो साथियों, इसमें एक दो हेडिंग और डाल लो आप लोग, ये आपके लिए बड़े हेल्पफुल हैं ये जो टॉपिक पढ़ा रहा हूं। अगर मैं नंबर सिस्टम शुरू कर दूंगा अभी बुक वाला ना, और तुम्हें ये सब नहीं पता तो आगे कुछ कर नहीं पाओगे। अगला हेडिंग डालो, composite and prime number. Composite and prime number लिखो, भाज्य संख्याएं जिन्हें बोलते हैं कंपोजिट नंबर, अभाज्य संख्याएं जिन्हें बोलते हैं prime number, prime number. Okay. Tanmay ji call करूं क्या? हाँ हाँ कॉल कर लो तुम, कॉल कर लो, तुम्हें और क्या करना है। भाज्य अभाज्य संख्या क्या होती है साथियों? आप लोगों को भाग करना आता है कि नहीं? सभी को पहले ये बताओ, सभी को भाग करना आता है ना? देखिए, जब हम लोग किसी संख्या को किसी संख्या से भाग करते हैं, जैसे देखो अगर मैंने पांच में दो का भाग किया तो दो दूना चार, शेषफल कितना आया बोलो? शेषफल कितना आया? हाँ, अगर मैंने दस में भाग किया पांच से तो पांच दूना दस, इसमें शेषफल कितना आया? हम्म <clears throat> बोलो। देखो, कोई संख्या में भाग करने पर शेषफल आ जाता है और कोई संख्या में शेषफल नहीं आता है। जिसमें शून्य आता है उसमें कहते हैं कि इसमें शेषफल नहीं आ रहा है। तो साथियों, वह संख्याएं जिनको, हाँ थोड़ा सा हमें और पीछे चलना पड़ेगा, इसमें आपको गुणनखंड भी पढ़ना होगा, यानी फैक्टर। गुणनखंड क्या होता है समझ लो, आओ समझो बताता हूं। जैसे मैंने एक नंबर मान लो ले लिया, इधर साइड में ले लो, मान लो मैंने एक संख्या ले लिया दो, ठीक है दो, समझना। अब अगर दो में हमने दो का भाग किया तो क्या हुआ? मैंने पांच लिया था ना पहले, पांच ले लो, पांच, दो नहीं जाने दो, पांच, पांच ले लो। तो मैंने पांच में क्या किया, दो का भाग किया, शेषफल आया ना। पांच में दो का भाग किया, शेषफल आया ना। अब अगर साथियों हम पांच में, मैं आपको पता, बता रहा हूं गुणनखंड फैक्टर, क्योंकि आप छोटे बच्चे हैं ना, गुणनखंड क्या होता, फैक्टर क्या है वो समझो, ध्यान दो। अब अगर इसमें हम तीन का भाग करें तो बच्चा तीन दूना छह ज्यादा हो जाएगा, तीन एक कम तीन, फिर भी एक शेषफल आया ना। अगर हम इसी तरह से चार का भाग करें बाबू पांच में, तो चार एक कम चार, फिर भी शेषफल आया ना, बोलो आया ना। अगर इसी तरह से हम पांच का भाग करें पांच में, बोलो शेषफल आया? नहीं आया। एक चीज और यहां दिख रहा है, अगर हम पांच में वन से भाग करें तो वन फाइव या फाइव, यहां पे क्या है, जीरो आएगा। अब इनसे तुम्हें क्या सीख मिल रही कि वन से लेकर के फाइव तक मैंने एक एक नंबर से भाग किया फाइव में, जिसमें फाइव से और वन से भाग करने पर जीरो शेषफल आया, बाकी सब में शेषफल आ रहा है, आ रहा है ना। तो यानी फाइव जो है जिन जिन संख्याओं से भाग करने पर पूरा तरह कट गया, कंप्लीटली डिवाइड होने का मतलब कोई शेषफल नहीं आया। जैसे खाना खा रहे हो ना, पेट भर गया, एकदम डुम हो गया, तो मतलब अब अंदर एक को पूड़ी नहीं जाने वाली, एक को रोटी अंदर नहीं जाने वाली, मतलब टंकी पूरा भर गई। तो कहने का मतलब पूरी तरह से संतुष्ट आत्मा, मतलब भरे ना भरी हो लेकिन पेट भर गया। हम्म, तो वैसे क्या है, इनको जब मैंने अलग अलग भाग दिया तो ये फाइव से और वन से भाग देने पर पूरी तरह सेटिस्फाइड हो गया, यानी शेषफल जीरो आ गया, यानी अब वो कोई गुंजाइश नहीं। तो जिन जिन नंबर से ये पूरी तरह कटा है, जैसे वन से और फाइव से, वो इसके गुणनखंड है। वो क्या है? गुणनखंड है, फैक्टर है जिन्हें इंग्लिश में बोलते हैं। यानी फाइव के फैक्टर क्या क्या होंगे? वन और फाइव। बोलो सबको समझ में आया? आया समझ में? यानी फाइव का गुणनखंड मतलब फैक्टर क्या क्या है बबुआ? वन और फाइव। क्या क्या है? वन और फाइव। ठीक है। इसी तरह से अगर मैं तुमसे बोलूं कि चार यानी संख्या फोर, देखो फैक्टर जानना जरूरी है क्योंकि हम पढ़ा रहे हैं भाज्य भाज्य, तो भाज्य भाज्य तभी समझ पाओगे जब तुम फैक्टर समझ पाओगे। हम्म, ठीक है, अर्पित आया समझ में, नरेश आया समझ में, सबको समझ में आ रहा है ना? चलो आओ, अब एक नंबर मान लो मैंने ले लिया दूसरा फोर, तो आप लोग बताओ कि फोर के कितने फैक्टर हो सकते हैं, संख्या चार के कितने गुणनखंड हो सकते हैं? बोलो ना, बोलो ना, काहे सर मार रहे हो? हाँ, संख्या चार, इसके कितने फैक्टर हो सकते हैं? हम्म, अगर वन से भाग करेंगे साथियों, जैसे अभी इधर मैंने किया था, तो फोर जो है वन से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, हो जाएगा ना? और अगर टू से करोगे बबुआ तो टू से भी हो जाएगा पूरी तरह से, जीरो से फल आएगा, क्योंकि टू टू जा फोर होता है। थ्री से भी हो जाएगा का? थ्री से भी हो जाएगा क्या? नहीं ना, मैं सामने से हटता रहता हूँ, टेंशन मत लेना, पीछे क्या लिखा मैं हटूंगा लिख लेना। तो साथियों थ्री से नहीं होगा, फोर से होगा। यानी हम कह सकते हैं कि फोर के कितने फैक्टर हैं, कितने फैक्टर हैं? फोर के फैक्टर हैं वन, टू और फोर। कितने हैं बच्चों? वन, टू और फोर, है ना? बात पक्की, क्लियर? जितने भी हमारे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने साथी जुड़े हैं वो फटाफट अभी क्लास को लाइक कर दें, देर ना करें, तुरंत करिए बाबू। देखो ऐसे मजा नहीं आ रही। आप सभी जितने भी छात्र जुड़े हैं क्लास को लाइक करिए फटाफट, और चैनल को बिल्कुल फ्री सब्सक्राइब करें। चैनल का नाम है PVR study Allahabad, PVR study Allahabad. क्या नाम है? PVR study इलाहाबाद, याद रखना। यानी आप इलाहाबाद से पढ़ रहे हो, प्रयागराज से, है ना? चलो, तो अगर मैंने एक दूसरा नंबर लिया, मैंने फाइव का तो अभी तुम्हें चेक ही करा दिया था, मान लो एक मैंने नंबर सिक्स ले लिया। अब देखो सिक्स किन किन संख्याओं से पूर्णतः विभाजित है, कौन कौन से ऐसे नंबर हैं जो सिक्स को कंप्लीटली डिवाइड करेंगे? एस सी वाजपेयी, बहुत अच्छे भाई वाजपेयी जी, बहुत अच्छे, very good. Chandan Kumar, Naresh road, Aarti Kumari, Utkarsh Devgan. One से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा बाबू, भाग करके देख लो। डिवाइड हो जाने का मतलब अभी मैं बताया था भाग कर करके। ये टू से भी हो जाएगा पूरी तरह से, क्योंकि दो तिहाई छह होता है, होता है ना। वेद प्रकाश बहुत अच्छे, तीन से भी हो जाएगा, हो जाएगा ना, क्योंकि तीन दूना छह होता है। अब ये बताओ क्या चार से भी हो जाएगा? क्या ये चार से भी हो जाएगा? नहीं। प्रदीप कुमार, अरे गधा है एकदम ही। फोर से नहीं होगा, जीरो नहीं आएगा शेषफल, फाइव से भी नहीं होगा, सिक्स से होगा। यानी प्यारे साथियों इसके फैक्टर हुए वन टू थ्री सिक्स।
वन टू थ्री सिक्स। अब आप उम्मीद है कि फैक्टर समझ गए हो ना? छोटी छोटी नंबर का ही फैक्टर समझ गए, लेकिन आप समझ गए हो, समझ गए हो ना? हाँ समझ गए हो, बोल दो एक बार यस, और सेशन को लाइक करके बोलो यस, समझ गए समझ गए समझ गए, बोल दो बिंदास, हाँ समझ गए, सब समझ गए, समझ गए। चलो अब देखो, तो फिर एक नंबर का बता दो तुम। चलो संख्या सात के कितने फैक्टर होंगे, कौन कौन बोलो, और संख्या आठ का भी बता दो। इन दोनों नंबर का फैक्टर बताओ जल्दी से, क्या क्या हो सकता है बोलो। इसको निकालो, चमकता है फालतू खोपड़ी में। अर्पित, दीपक कुमार, महेश, मृत्युंजय त्रिपाठी, अभी तक कहाँ चले गए थे प्रभु तुम? हाँ भाग गए थे ना बीच में, बेईमानी नहीं करना, झूठ मत बोलना, ठीक है। बहुत अच्छे दिनेश, वेरी गुड, चांदनी यादव। चलिए आ, मैंने जो पूछा था सबसे पहला जवाब मृत्युंजय जी का आया है, वेद प्रकाश सेकंड नंबर पर हैं और वहीं पर अर्पित सिंह तीसरे नंबर पर हैं, आ, मीना अहिरवार जी भी हैं इसी में। तो इनके फैक्टर होंगे बाबू वन और सेवन, सिर्फ दो होंगे बस, हम दो हमारे दो, उससे ज्यादा नहीं। और इनके फैक्टर क्या क्या होंगे, वन टू फोर एट, यानी हम दो हमारे चार। ये क्या है, इनके फैक्टर है। समझ में आया? आकांक्षा यादव अभी अभी आ रही हो, क्लास का टाइम नहीं मालूम आपको? क्लास का टाइम मालूम है कब होता है? क्लास का टाइम शाम को चलता है सात से आठ। कब? सात से आठ। ओके चलो चलिए आगे बात करें। क्या अब हम बात कर रहे थे भाज्य अभाज्य संख्या की ना। चलो ठीक है, भाज्य अभाज्य मेन पॉइंट पे आ जाओ, पॉइंट पे आ जाओ। अब वह संख्याएं जिनके वन और वो संख्या खुद उसका फैक्टर हो, इसके अलावा उसके और कोई फैक्टर ना हो और कोई गुणनखंड ना हो, वो भाज्य संख्या कहलाती है नहीं, वो अभाज्य संख्या कहलाती है। ठीक है, समझ रहे हो ना? वह नंबर जिनके, देखो जैसे ये थ्री है ना, तो थ्री का फैक्टर वन और थ्री होगा बस, बाकी कोई नहीं होगा ना, कोई नहीं। आ, जैसे इसको मैं बगल बगल लिख के दिखाऊं तो ज्यादा बेहतर समझ में आएगा तुम्हें। चलो हेडिंग डालो, अंतर समझ में आ जाएगा ना। बीच में एक लाइन खींच लो, कॉलम बना लो।
एक लाइन खींच लो, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या। हम्म चलो समझो। जैसे अगर मैं बात करूं, आ, मैंने एक नंबर ले लिया फोर, फोर के फैक्टर वन, टू और फोर। फैक्टर क्या है ये मत बोलना कि मुझे नहीं पता है, क्योंकि मैं बता चुका हूं। वन और फाइव, समझो ये क्या इनके गुणनखंड है। बच्चों यहाँ पे देखो, इसके फैक्टर वन, टू, फोर और एट, इसके फैक्टर वन और थ्री, इसके फैक्टर वन और सेवन। यानी वो संख्याएं जिनमें वो संख्या और वन, इसके अलावा कोई और फैक्टर ना हो, कोई अन्य गुणनखंड ना हो, वो अभाज्य संख्या या प्राइम नंबर कहलाती है। समझ में आया? और जिस संख्या के वन और खुद को छोड़कर, वन और खुद यानी वो संख्या जो जिसका निकाल रहे हैं को छोड़कर कोई और भी फैक्टर अगर आ जाए तो वो भाज्य संख्या कहलाती है, यानी कंपोजिट नंबर कहलाती है। समझ में आ रहा ना? विजय कुमार जी नमस्ते, श्याम कुमारी, तो दिमाग उमाग में घुस रहा सबके ना? हाँ, तो सेशन को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना बेटा, क्योंकि क्लास रोज शाम को सात बजे चलती है, रोज शाम को सात बजे। रोज मैं नाम नहीं बोलता आप लोगों का, तो ये मत सोचा करो कि मैं पढ़ा ही नहीं रहा हूं, ये तो लाइव है नहीं है, ये तो फिर धोखा है। धोखा नहीं है, नाम बोलता हूं तो टाइम वेस्ट होता है, इसलिए मैं कभी-कभी सिर्फ पढ़ाता हूं, नाम नहीं बोलता हूं। तो तुम कहते हो अबे मजा नहीं आ रही। मैं सबका कमेंट देखता हूं, कुछ लोग इसी में गरियावे लगा थे, उन्होंने देखी, लेकिन बोल इतना है। समझ रहे हो कि नहीं? हम्म, चलो अब जैसे ये नंबर मैंने ले लिया ट्वेल्व, इनके फैक्टर बोलो क्या क्या हो सकते हैं, बताओ इनके फैक्टर क्या क्या हो सकते हैं, फट से बोलो ना, क्या क्या हो सकता है इसके फैक्टर। एक नंबर ले लो और खतरनाक, इसके फैक्टर क्या क्या हो सकता है? हम्म, टू मोर देन फैक्टर भाज्य संख्या, टू मोर देन फैक्टर, ये तो हिंदी है ना लिख रहे हो, शुद्ध ना इंग्लिश है लिख रहे हो, ठीक है फिलहाल ठीक है। तो जिनके भैया एक से अधिक फैक्टर होंगे, जैसे समझ लो कोई आपका दोस्त है, अगर वो आपका दोस्त है आप उसके दोस्त हो, इसका मतलब आप दोनों क्या हो, अभाज्य संख्या हो, ठीक है। और लेकिन कौन ऐसा दोस्त है आपका जिसका दोस्त पूरा कलसवा है, यानी सब उसको जानते हैं, कब जानेंगे? या तो वो सबसे तेज होगा या तो सबसे गधा होगा। क्लास में दो लोग की पहचान होती है, एक जो सबसे तेज रहता है पूर्णांक पाता टेस्ट में, और एक उसका भी नाम होता है जो जीरो पाता है। हाँ भाई जीरो कौन पाया? भाई पीछे से नंबर वन फलाने, पीछे से नंबर वन फलाने। तो तुम्हें क्या करना है, आगे से नंबर वन आना है पीछे से? आगे से नंबर वन आना है कि पीछे से? आगे से आना है ना, सब लोगों को आगे से नंबर वन रहना है। हाँ, तो वह संख्याएं जिनके दो या दो से अधिक फैक्टर होते हैं, दो या दो से नहीं, सॉरी, दो से अधिक फैक्टर होते हैं, वो भाज्य संख्याएं या कंपोजिट नंबर कहलाती हैं। जैसे वन टू थ्री फोर सिक्स और ट्वेल्व। ये देखो छह ही हैं इनके, समझ गए ना सभी? सभी आगे से ना, पीछे से नहीं जाना कभी, आगे से सब कुछ अच्छा होता है आगे से। हाँ समझ रहे हो कि नहीं? चलो समझ गए ना? तो आगे से नंबर वन आना है, पीछे से नहीं। किसी के घर जा रहे हो तब उसके आगे के दरवाजे से जाना, पिछवाड़े जाबत कहीं चोर आया है, दो चार लात और खा जाबा, समझ रहे हो ना? तो इसलिए मैंने बोला कहीं भी आगे से, पीछे से अशुभ होता है। मैथ का एनालिसिस कैसे करें, ये सब क्या हो रहा है, सभी समझ गए ना? तो अब मुझे ये बताओ, संख्या ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू के कितने फैक्टर हो सकते हैं? सभी बच्चे मुझे पांच पांच अभाज्य संख्या बताओ। सैटरडे को भी क्लास चलती है, आज संडे है ना, मुझे याद ही नहीं था। हाँ क्लास चलती है, क्लास तो रोज चलती है। अच्छा आज संडे की वजह से इतने कम लोग आए हैं, आज संडे की वजह से इतने कम लोग हैं, मुझे आज पता चला, क्योंकि संडे को क्लास अक्सर नहीं होती है। अब वो लोग गरियाएंगे आकर के खूब, कहेंगे अबे मास्टर वाह बताए नहीं रहना, अब पढ़ाए दिए आज। संडे को क्लास नहीं चलती थी वैसे पहले, बस मूड के ऊपर है, मेरा मूड डिस्टर्ब था तो मैंने कहा चलो पढ़ाई देता हूँ। हम्म, सबको समझ में आया ना? मैंने एक सवाल पूछा था, देखो ये गधा गोल का बताएं इनको, हम बता नहीं रहे सब। मृत्युंजय जी ने बताया, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। वाजपेयी जी ने भी बता दिया, चंदन कुमार ने बता दिया, चांदनी जी ने भी बता दिया, प्रतिभा और वेद प्रकाश, पवन कुमार, मोहित, अनुज और लवकुश, आकांक्षा यादव यानी अक्कू। ठीक है, तो अगली क्लास होगी बच्चों कितना बजे से? मैं अगली होगी बाद में, पहले एक और बताओ, एक और बताओ, ग्यारह से लेकर बीस तक इसके बीच में कितनी भाज्य संख्याएं हैं बोलो सभी, और वो कौन कौन सी हैं? इलेवन से ट्वेंटी के बीच में कितनी कंपोजिट नंबर हैं? Find all composite number between eleven and twenty, find all composite number between eleven and twenty, बताओ।
दिनेश समझ गए? समझ गए? कामा लगा लगा के लिखो, हाँ कामा लगा लगा के लिखो। क्या इसका जवाब भाई चंदन ने बताया है, आरपी सिंह, दीपक कुमार, बहुत अच्छे। तो बच्चों मैं बता दूं वो नंबर हो जाएगी ट्वेल्व, फोर्टीन, फिफ्टीन। कुछ लोग पंद्रह को निकाल दे रहे हैं। ए भैया, ए चचा सुना, यहाँ सम विषम की बात नहीं हो रही, भाज्य अभाज्य की बात हो रही। तो अभाज्य संख्या जो है वो भी, सॉरी विषम संख्या भी अभाज्य हो ये जरूरी नहीं है, विषम संख्याएं भी भाज्य होती हैं। कुछ लोग पंद्रह को अभाज्य निकाल दे रहे हैं। अरे पंद्रह ना चाचा है तो आए हुए, मत बोला उन्हें, समझ रहे हो कि नहीं? तो पंद्रह भी इसमें रहेगा क्योंकि इसके वन थ्री फाइव तीन फैक्टर हैं। सोलह भी रहेगा, अठारह भी रहेगा, इसके दोनों के बीच की निकालना था ना, ये संख्याएं होंगी पंठी। समझ में आया ना? तो कुछ लोग पंद्रह को इग्नोर कर रहे हैं। और हाँ, ग्यारह से बीस के बीच की पूछा गया था, बीच का मतलब जानते हो, ग्यारह को छोड़ देना, बीस को भी छोड़ देना है। इलेवन और ट्वेंटी को छोड़ करके उसके बीच में जो है वो निकालना है। समझ रहे हो ना? हाँ समझ रहे हो ना? चलो ठीक है, इस क्लास को जबरदस्ती भेज दो सबके पास, पढ़ाई करेंगे ससुर सब, कोनो न कोनो तो पढ़ेंगे, भेज दो सबके पास, ठीक है? भेजोगे ना आप लोग? भेजोगे ना? और अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में लिंक लगा देना। तो बच्चों अगर आप इतना करोगे ना सब कुछ आएगा, बिल्कुल टेंशन मत लेना। रोज याद रखना शाम सात बजे से, ठीक है? शाम सात बजे से आ जाना। अगर मैं आप लोगों का नाम नहीं बुलाता हूं तब भी टेंशन मत लेना कि मेरा तो नाम नहीं बोल रहे हैं। हाँ कुछ लोग तो बेहोश हो जाते हैं, मेरा नाम ही नहीं बोल रहे हैं गुरुजी, तो ऐसे बड़ा खराब है। कोचिंग पढ़ो फ्री PVR Study में, ठीक है?